दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश। मैं हूं Devesh. दोस्तों रोजाना सुबह और शाम हम आपके लिए छह महत्वपूर्ण खबरों का मजेदार एनालिसिस लेकर आते हैं, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ में रामनवमी और हनुमान प्राकट्योत्सव के उपलक्ष्य में Atmanirbhar investor futures and option course पर 50% के भारी भरकम डिस्काउंट का लाभ उठाने के लिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके अपना पसंदीदा कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। रोजाना की तरह दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे कि भैया जी एलएनजी को लेकर भारत एक इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया है जो कि हम सभी की एनर्जी सिक्योरिटी को सुनिश्चित करेगा। साथ में भैया एलआईसी पर नया इंफ्रास्ट्रक्चर हम कौन सा बना रहे हैं। North Korea और Israel में भाई साहब बहुत भयंकर जो है नया घटनाक्रम हुआ है, बदलाव आ रहे हैं। Israel में तो भैया इतना विरोध प्रदर्शन हो रहा है कि भैया जी सीमा ही नहीं है उसकी कोई। साथ में RBI ने एक इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया है इंडियन बैंकिंग सेक्टर से जुड़ा हुआ। तो ये जो हर घटनाक्रम है एक से बढ़कर एक है, आपको पक्के से मजा आएगा, आनंद के साथ वीडियो देखिएगा। अब दोस्तों कोई भी असेट हो उसमें क्या होता है कि दाम ऊपर नीचे होते रहते हैं। तो नॉर्मली करना क्या होता है, जैसा कि आपको पता भी होगा कि भैया जी नीचे के लेवल पर माल खरीदा जाता है, इकट्ठा किया जाता है। यही जो काम है जो आपको भी पता है, लेकिन हम नहीं करते थे। एलएनजी के केस में नीचे के लेवल पर हमने एलएनजी क्यों नहीं खरीदी, क्योंकि भैया स्टोरेज करने की व्यवस्था नहीं थी। लेकिन आप क्या कर रहे हैं भैया जी, strategic LNG reserve बना रहे हैं, लेकिन उसमें लगता है खर्चा ज्यादा, समय भी लगेगा, स्वाभाविक है। तो जो पेट्रोनेट एलएनजी है वो क्या कर रही है, उनकी जो एलएनजी टर्मिनल है वहां पर नए टैंक, एक्स्ट्रा टैंक लगा रहे हैं, अपनी कैपेसिटी को इंप्रूव कर रहे हैं ताकि वो अपने लेवल पर ज्यादा एलएनजी इकट्ठी कर सके जब एलएनजी सस्ती है। तो भैया जी ऊर्जा के सभी सोर्सेस की हमें जरूरत है। एलएनजी अगर सस्ते दाम पर इकट्ठा हो जाए तो भैया जी जब एलएनजी महंगी होगी तब भी हमें सस्ते दाम पर एलएनजी मार्केट में मिल जाएगी। तो बहुत अच्छा कार्यक्रम है ये, क्योंकि एलएनजी का इस्तेमाल इंडस्ट्री में बड़े पैमाने पर किया जाता है। तो अगर इंडस्ट्री को उनका रॉ मटेरियल ईंधन सस्ता पड़ेगा तो हमारे जो प्रोडक्ट हैं उनके दाम सस्ते होंगे। अरे भैया सस्ते ना हो तो कम से कम ऐसा तो होगा कि उनके दाम बढ़ेंगे नहीं। इसी बीच भाई साहब बाजीराव की रफ्तार ही बाजीराव की पहचान थी, तो उसी रफ्तार के कॉन्सेप्ट को अपना लिया है भारतीय सेना ने। आप स्वयं देखिए, जो अपर सियांग रीजन है अरुणाचल प्रदेश का, बिल्कुल एलएसी से सटा हुआ, वहां पर भारत ब्रह्मपुत्र नदी पर बना रहा है नया ब्रिज। चार लाइन का ब्रिज है भाई साहब। इसके बनने से 180 किलोमीटर की कम दूरी तय करना पड़ेगी और इतना मजबूत ब्रिज बन रहा है कि भाई साहब कोई भी मिसाइल लॉन्चर हो, टैंक वगैरह जो गुजारना हो सब गुजार दो इसके ऊपर से, कोई टेंशन नहीं होगी। तो बहुत बढ़िया काम है। रही बात राहुल गांधी की, चर्चा करना जरूरी है। वो कहते हैं साहब मोदी साहब डरते हैं चीन से। हम तो ये कहते हैं कि जिस व्यक्ति ने, जिन सरकारों ने ये इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं बनाया, वो क्या करती थी? असलियत में वो डरती थी। इसी डर के कारण उन्होंने ये बांध नहीं बनाए, पुल नहीं बनाए, नदियां के ऊपर जो है सड़क नहीं बनाई, ताकि सेना भैया जी बॉर्डर इलाकों में मजबूत कभी ना हो पाए, लड़ाई से बचते रहे। कौन बचता है लड़ाई से? कायर। उनको आप और क्या कह सकते हो भैया जी, तो आप बता दीजिए हमें, हम तो कायर ही कहेंगे भाई साहब। इसी बीच भाई साहब Israel में भैया जी बहुत ज्यादा विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। विरोध प्रदर्शन का कारण बहुत सिंपल सा है और आप लोग इससे रिलेट भी कर पाएंगे क्योंकि India में भी वही दिक्कत है कि हमारे जो सुप्रीम कोर्ट वगैरह हैं, जो भी जजेस हैं, उनकी नियुक्ति में कार्यपालिका को कोई हस्तक्षेप नहीं है, उनकी आवाज की सुनवाई भी नहीं है। लेकिन ये चीज बदलना चाह रहे हैं बेंजामिन नेतन्याहू। साथ में इन कानूनों का जुडिशियल रिव्यू हो, यह सुनिश्चित कर रहे हैं वह कानूनी परिवर्तन करके। कानून में लिखा हुआ कि इन इन एरियाज में जुडिशियल रिव्यू संभव नहीं है। तो बेसिकली वो कर क्या रहे हैं, वो बैलेंस स्थापना की कोशिश कर रहे हैं जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव में, कार्यपालिका और न्यायपालिका में। तो उद्देश्य में कोई कमी नहीं है, लेकिन भैया जी उनके जो रक्षा मंत्री हैं उन्होंने विरोध कर दिया, उन्हें हटाया, तो भैया जी बहुत ज्यादा सड़कों पर विरोध प्रदर्शन होने लगे। उधर अमेरिका क्या बोल रहा है भाई साहब कि भैया जी थोड़ा बहुत कंप्रोमाइज कर लो। अरे कंप्रोमाइज की बात कर रहे हो, इनका खुद का सिस्टम पता है आपको? अमेरिका में इनको ट्रंप साहब क्यों नहीं पुसाते थे, क्यों बुरे लगते थे? इसलिए लगते थे कि ट्रंप कंजर्वेटिव जजेस को अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट में भेज रहे थे। अमेरिकी जजों की नियुक्ति का रास्ता सीनेट से होकर जाता है, भैया सीनेट कंफर्म करती है हर जज को। इसलिए भैया जी जो अधिकार अमेरिकियों को मिला हुआ है अमेरिकन पॉलिटिशियंस को, अगर वही अधिकार अन्य देशों के पॉलिटिशियंस को मिले तो अमेरिका को भैया लोकतंत्र खतरे में लगने लगता है। मतलब अगर आपको इतनी ही न्यायपालिका पसंद है तो अपने देश में भी सीनेट की जो हियरिंग वगैरह होती है, सीनेट का जो कंफर्मेशन प्रोसेस है वो बंद करो। आपके यहाँ भी जजेस जजेस को नियुक्त करें, तब हम समझेंगे आपकी बात कि कितनी बड़ी बात कह रहे हो, कितनी आपकी बात में वजन है। अभी तो भैया फालतू के उपदेश ना दो। रही बात Israel की, तो देखना होगा कि ये विरोध प्रदर्शन किस मोड़ पर पहुंचता है। अभी तो भैया बेंजामिन नेतन्याहू पीछे हटने के मूड में दिखाई तो नहीं दे रहे हैं। अब दोस्तों आजकल माफी की बात चल रही है, तो राहुल गांधी साहब कहते हैं साहब हम माफी नहीं मांगेंगे, चलो कोई दिक्कत नहीं, आपका वो केस तो कोर्ट में चल रहा है, लेकिन 370 का तो आप सपोर्ट किए थे ना कि इसको नहीं हटना चाहिए, अब हट गई।
इसका परिणाम देखिए आप, उधमपुर, श्रीनगर और बारामूला में पहुंच रही है Vande Bharat train. वहां का उद्धार होगा, लोगों को रोजगार मिलेंगे अगर ये ट्रेन पहुंचेगी। जिन रोजगार की बात आप कहते थे कि होना चाहिए होना चाहिए, वो हो रहे हैं डेवलप। तो भैया जी आप कब माफी मांग रहे हो? अरे माफी छोड़ दो, गलती स्वीकार कर लो कि 370 लगा के आपके जो परनाना थे नेहरू, उन्होंने गलती करी और आपने इसके हटाए जाने का विरोध करके उससे बड़ी गलती करी, क्योंकि गलती का सपोर्ट करना गुनाह होता है। तो आपने गुनाह किया है, कब स्वीकार कर रहे हो बताओ भाई साहब, तो पता पड़े कि आप सही रास्ते पर आ गए। लोग बाग आजकल मीडिया में बहुत कहते हैं कि राहुल गांधी सुधर गए, सुधर गए, सुधर गए, तो अपनी गलतियां सुधारो ना पहले। इसी बीच भाई साहब आपको शायद जानकारी होगी कि चीन ने दो राक्षस पैदा किए हैं। एक राक्षस है पाकिस्तान और दूसरा राक्षस है North Korea. इन्हीं को वो पालता पोसता है, अमेरिका के खिलाफ North Korea को और इंडिया के खिलाफ पाकिस्तान को। यही बात समझ में आ गई मोदी साहब को। तो मोदी साहब ने कहा कि हम पाकिस्तान पे अपनी एनर्जी वेस्ट नहीं करेंगे, समय खोटी नहीं करेंगे, हम सीधा चीन से निपटेंगे। और दोस्तों मोदी साहब ने तो बाद में किया, आप लोगों का ये पहले से मत है, क्योंकि पहले क्या था, जब मैडम इस चैनल पे बोला करती थी तो हम उनके लिए लिखते थे, टेक्स्ट राइटिंग करते थे, स्टोरी बनाते थे वीडियो की, और आप लोगों की कमेंट भी पढ़ते थे। तो हमें पता है कि 2017-18 में ही आप लोगों ने कह दिया था कि भैया मेन टारगेट अपना चीन है। तो मोदी जी यही कर रहे हैं वर्तमान में, और यही कर रहे थे ट्रंप भी कि भैया जी North Korea के साथ दोस्ती हो जाए। लेकिन बाइडेन बब्बा के तो भैया कंसेप्ट हिले हुए हैं, स्कूल में स्कूल पता नहीं गए थे तो क्या बंक बंक मारे उन्होंने, पढ़े लिखे हैं नहीं है, क्या दिक्कत है, मतलब डिग्री विग्री तो है लेकिन असलियत में उनका कॉमन सेंस देख लो आप, उनको इतनी छोटी सी बात समझ में नहीं आती। वो भैया साउथ कोरिया के साथ मिलके मिलिट्री अभ्यास कर रहे हैं, तो North Korea को बुरा लगेगा कि नहीं लगेगा बताओ। अब जो है उन्होंने मिसाइल तान दी, ये जो मिसाइलें हैं भैया वो तीस मिनट में सेंट्रल अमेरिका में तबाही मचा देगी, आग बरसा देगी। तो भैया जी आप समस्याओं को सॉल्व नहीं कर रहे हो, कारण ये है कि आपको पता ही नहीं है कि रूट कॉज कौन सा है प्रॉब्लम का। वो जो हम हमेशा से कहते हैं कि जब कि भैया इनको बवासीर की बीमारी है और दवाई खा ली है ना उल्टी की, तो इनका जो है कैसे इलाज होगा बताओ आप। इसी बीच RBI देखो, किस लिए RBI अच्छा है। अभी आग लगी हुई है कहाँ, अमेरिका में, यूरोप में, स्विट्जरलैंड में, जर्मनी में, लेकिन RBI हमारा पहले ही जग गया है। RBI ने सारे बैंकों से कहा है कि भैया जी जो आपके top 20 क्लाइंट्स हैं उनमें जो आपने कर्जा दिया हुआ है वो कर्जा डूबेगा या नहीं डूबेगा उसकी हम बात ही नहीं कर रहे। हम तो इतना बताओ कि भैया जी आप मान के चलो कि ये डूब जाएगा और उसके लिए आप पहले से ही प्रोविजनिंग कर दो, व्यवस्था कर दो कि अगर ये डूबा तो आप कहाँ से पैसा लाओगे, कहां से आप भरपाई करोगे। तो उससे क्या होगा, मार्केट को और बैंकों को उनकी असलियत का पता लग जाएगा। हमने अपने स्टूडेंट्स को भी पढ़ाया है कि आपको रिस्क मैनेज करना है तो उसके पहले आपको रिस्क मीजर करना पड़ती है। अगर आपको पता ही नहीं है कि कितनी रिस्क है तो आप किसे मैनेज करोगे, किसे कंट्रोल में रखोगे। तो इस रिस्क के मेजरमेंट के लिए, रिस्क को नापने के लिए RBI ने कहा है कि हर बैंक से कहा है कि तुम तो पता करो और बताओ सबको, सबको ट्रांसपेरेंटली, जैसे हम जैसे निवेशक हैं उनको पता होना चाहिए कि किस बैंक के ऊपर खतरे की तलवार कितनी ज्यादा लटकी हुई है पास में, ताकि फिर हम जो है निवेश का सही निर्णय ले सकें। और भैया जी कोई नहीं चाहता कि ये रिस्क वास्तव में सर पे गिरे। हो सकता है कि वो जो बीस अकाउंट है ना डूबे, हो सकता है भैया जी पूरा पैसा लौट के आ जाए, वो बेस्ट केस सिनेरियो है। लेकिन हमें खतरा पहले से पता होना चाहिए। ये जो कदम है ये सुनिश्चित करेगा कि हमारे बैंक ना डूबें, क्योंकि हमारे बैंक भैया मोजे कस के पहले ही तैयार हो जाएंगे। जैसे ही पता लगा उन्हें कि इतना खतरा है तो वो निपटने की तैयारी समय से पहले कर लेंगे। इसलिए हम कहते हैं अपना RBI दुनिया का बेस्ट रेगुलेटर है। अब तो भैया अवार्ड भी मिल गया है, तो अब तो हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या, सिद्ध हो चुकी है बात। अब दोस्तों रामनवमी और हनुमान प्राकट्योत्सव के दो महान उत्सव आ रहे हैं, इसलिए उनके उपलक्ष्य में 50% तक का भारी भरकम डिस्काउंट दे रहे हैं Atmanirbhar Investor Course पर, फ्यूचर्स एंड ऑप्शन कोर्स पर। तो अभी तो यदि आप शेयर मार्केट में शुरुआत कर रहे हैं तो आप इन्वेस्टर कोर्स पर फोकस कीजिए। यदि आप शेयर मार्केट में आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी के माध्यम से हर गिरावट और जब मार्केट वहीं का वहीं रहे उस दौरान भी पैसा कमाना चाहते हैं तो आप आत्मनिर्भर ऑप्शन कोर्स पर विचार कीजिए, फ्यूचर्स कोर्स पर विचार कीजिए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके अपना पसंदीदा कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। व्हाट्सएप ओपन होगा, वहां आपने कोड देना है, बिना कोड के तो भैया डिस्काउंट ना दे पाएंगे। कोड है जय हो श्री चार्ट महालक्ष्मी जी की। कोड देंगे, डिस्काउंट अपने आप एप्लीकेबल हो जाएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।